Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज जो गाइज़ मैं आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर कर रही हूँ वो है बोरो प्लस क्रीम का। तो बोरो प्लस गाइज़ वो क्रीम है जो बचपन से हम लोगों ने सभी ने अपने घरों में देखी है। ये उस टाइम पर यूज़ की जाती थी जब इतने ज़्यादा ब्रांड्स नहीं होते थे मार्केट में। तब विंटर्स आते ही अगर स्किन केयर के लिए कोई प्रोडक्ट परचेज़ करना होता था तो वो सबसे पहली क्रीम होती थी गाइज़ बोरो प्लस। तो आज जो मैं बोरो प्लस के बारे में बात करने वाली हूँ उसके ये दो वेरिएंट्स हैं मेरे पास में। आज भी गाइस बोरो प्लस उतनी ही ट्रेंड में है जितनी पहले थी और ये उसके बाद ट्रेंडिंग में है जब आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं। आप ऑनलाइन सर्च करें या कहीं भी मार्केट में जा कर के देखें तो बहुत सारे winter care related skin care के प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगे, बट बोरो प्लस आज भी वही है। तो पहले गाइज एक ही क्रीम आती थी जो कि ये वाली है आपकी एंटीसेप्टिक क्रीम, और जो इसका न्यू वेरिएंट है वो है गाइज बोरो प्लस सॉफ्ट। तो ये दो वेरिएंट्स में है, क्या डिफरेंस है, किन लोगों को ये किस तरीके से यूज़ करनी चाहिए, वो सारी बातें मैं अपने इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इनकी पैकेजिंग की। तो दोनों ही क्रीम्स जो हैं गाइज वो इस तरीके की कार्डबोर्ड पैकेजिंग में आती हैं। एंड अगर मैं इसके वेट एंड प्राइस की बात करूँ तो ये 80 ml की ट्यूब पैकेजिंग में है गाइज, जिसका कि प्राइस है वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़। दोनों को ही मैंने नायका से परचेज़ किया है। एंड ये वाली जो है गाइज ये 45 ml की है, जिसका कि प्राइस है एटी रुपीज़। तो दोनों ही ट्यूब्स जो हैं वो इजीली आपको अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पर भी मिल जाएंगी, नायका पर भी मिल जाएंगी। मैं नायका से प्रोडक्ट्स मैंने ऑर्डर किए थे तो उसी टाइम पे ये दोनों को मैंने वहाँ से परचेज़ किया था। तो ये वाली जो क्रीम है गाइज इसमें टेन सुपर हर्ब्स का यूज़ हुआ है। एंड जो ये सेकेंड वन वाली है इसमें with ten super herbs and fruit water का यूज़ हुआ है। मॉइस्चराइजेशन के लिए गाइज दोनों ही बेस्ट क्रीम्स हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स का लॉन्ग टाइम मॉइस्चराइजेशन आपको देती हैं। तो विंटर्स के लिए ये बेस्ट क्रीम है, क्योंकि विंटर्स में गाइज सभी को ड्राई स्किन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है। तो ये जो क्रीम्स हैं गाइज जिनकी नॉर्मली ड्राई स्किन है कि विंटर्स आने पर ही आपको जो है प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए ये वाली क्रीम है गाइज। और अगर आपकी अल्ट्रा ड्राई स्किन है कि बहुत ज़्यादा आपको ड्राई स्किन हो रही है, तो उनके लिए जो क्रीम मैं सजेस्ट कर रही हूँ गाइज वो ये वाली है, आयुर्वेदिक एंटीसेप्टिक क्रीम। तो दोनों ही क्रीम्स की थिकनेस एंड वो सब कुछ मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसमें विद विटामिन ई भी है ये वाली क्रीम, और बहुत सारी चीज़ों के लिए भी ये क्रीम्स यूज़ होती हैं। सबसे पहले जो मैं इनका बता दूं गाइज़ कि ये पैराबेंस फ्री हैं दोनों ही क्रीम्स गाइज़, किसी भी तरीके के पैराबेन का सल्फेट का यूज़ इन क्रीम्स में नहीं किया गया है। साथ ही गाइज़ ये दोनों ही क्रीम्स जो हैं ये मल्टीपर्पज़ यूज़ क्रीम्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं आपकी ड्राई स्किन है उसके लिए। और ये मैन एंड वुमेन दोनों इन क्रीम्स को यूज़ कर सकते हैं, जो कि जब आप लोग शेव करते हैं उस टाइम पर कई बार कटवाउंड्स आ जाते हैं। साथ ही साथ जो लोग शेव करते हैं उनकी जो स्किन है वो फेस की बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है और विंटर्स में वाइट वाइट भी नज़र आने लगती है। तो आप इस क्रीम को, दोनों क्रीम्स को आप लोग यूज़ कर सकते हैं।
और स्किन में आपके एल्बोज हुए, नीज हुए, उनके लिए अच्छी है। क्रैक्ड हील्स के लिए गाइज़ ये दोनों क्रीम्स बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। लेकिन जिनको बहुत ज़्यादा क्रैक्ड हील की प्रॉब्लम है, जिनको ब्लड वगैरह भी आ जाता है, उनके लिए गाइज़ यही वाली क्रीम है। सेकेंडली सॉफ्ट आपके लिप्स को बनाने के लिए, आपके अगर चैप्ड लिप्स हो गए हैं, उनके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। एंड बेबी रैश के लिए भी, क्योंकि अभी जो है विंटर्स में बच्चों को आपको डायपर्स ज़्यादा पहनाने होंगे तो डेफिनेटली बच्चों को रैशेज़ वगैरह की प्रॉब्लम हो जाती है। तो पहले तो हमें यही करना है, अगर रैशेज़ हो जाते हैं तो आप ये क्रीम अप्लाई करके वो हील कर सकते हैं। एक तो ये अच्छे से मॉइस्चराइज करेगी, दूसरा एंटीसेप्टिक क्रीम है तो हीलिंग के लिए बेस्ट है। सेकेंडली गाइज अगर आपको जब भी लग रहा है कि आप डायपर पहना रहे हो, उससे पहले ही आप जो है ये क्रीम अप्लाई कर दीजिए, बच्चों को रैश की प्रॉब्लम कभी भी होगी ही नहीं। तो ये इस तरीके से गाइज इनकी इनर पैकेजिंग है, ये आपकी फ़र्स्ट वन वाली है ट्वेंटी फोर आवर्स मॉइस्चराइजेशन ये पर्पल कलर के पैक में आती है। एंड ये जो Ayurvedic antiseptic light and non sticky cream है with fruit herbs and water तो वो ये वाली क्रीम है। अगर आपकी स्किन ज़्यादा ड्राई नहीं है, आप जस्ट विंटर्स के मॉइस्चराइजेशन के लिए कोई क्रीम अप्लाई करना चाहते हैं अपनी बॉडी पर, हैंड पर, फेस पर, तो आप ये वाली क्रीम गाइस ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत लाइट क्रीम है, बिल्कुल नॉन स्टिकी है, अप्लाई होने के बाद में बिल्कुल भी नहीं पता चलता है कि आपने कुछ भी अपने फेस पर जो है अप्लाई किया है, एकदम से आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाती है। इस तरीके की वाइट क्रीम है ये। ये वाली जो क्रीम है गाइज, ये अल्ट्रा मॉइस्चराइजेशन देती है, बहुत थिक क्रीम है, बहुत अच्छे से आपकी स्किन को गाइज डीप तक जा करके आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करती है। इसको भी आप अपने फेस, हैंड्स एंड बॉडी पर यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के गाल कई बारी बहुत ज़्यादा विंटर्स में फट जाते हैं गाइज, जिनमें रेडनेस भी आ जाती है, उन पर गाइज ये क्रीम बहुत अच्छे से वर्क करती है। बहुत अच्छे वाला जो एक मॉइस्चराइजेशन जिसे हम बोलते हैं, ये वो क्रीम देती है। इसकी बात करूँ थिकनेस की गाइज क्रीम की, तो बहुत थिक वाली ये एक क्रीम है और ये भी वाइट ही कलर की क्रीम है, किसी भी कलर का इसमें यूज़ नहीं होता है। तो ये आप देख सकते हैं गाइज दोनों में डिफरेंस। ये जो आगे वाली क्रीम है ये बहुत ज़्यादा थिक है और ये वाली जो क्रीम है ये फ्रूट वाटर वाली, ये थोड़ी सी लिक्विडी कंसिस्टेंसी की है। और स्मेल की अगर मैं बात करूं, जो फर्स्ट वन वाली क्रीम है, ये वाली जो क्रीम है, इसकी स्मेल सेम है जो आपने बचपन में यूज़ की होगी तो डेफिनेटली आपको पता होगा, बिल्कुल वही वाली स्मेल है। और इसकी जो स्मेल है गाइज वो बहुत ही फ्लोरल सी डिफरेंट स्मेल है। तो दोनों ही क्रीम्स मैंने अपने लिए ली हुई हैं। लाइक मैं अपने फेस पर ज़्यादा थिक क्रीम यूज़ नहीं करना चाहती हूँ, तो मैंने अपने फेस के लिए ये क्रीम ली हुई है जिसमें है light and non sticky formula cream. और ये 24 फोर आवर्स तक गाइज अच्छे से मॉइस्चराइजेशन देती है। अगर आप बार बार फेस वॉश नहीं कर रहे हैं विंटर्स में तो डेफिनेटली अगर आपने मॉर्निंग में फेस वॉश किया, मतलब आपने बाथ लिया, उसके बाद आप इसे अप्लाई कीजिए और उसके बाद अगर नाइट केयर रूटीन में आप अपना फेस वॉश करते हैं तो डेफिनेटली इसको आप नाइट केयर रूटीन में भी ऐड कर सकते हैं। बहुत अच्छे से लाइट वेट फार्मूला है और बहुत अच्छे से आपको मॉइस्चराइजेशन देती है ट्वेंटी फोर आवर्स तक का। दोबारा आपके जो स्किन है, फेस की हुई, हैंड्स की हुई या बॉडी की हुई, बिल्कुल भी स्ट्रेची फील नहीं होगी। और ये वाली जो क्रीम है, इसे मैं अपने फेस के लिए यूज़ नहीं करती हूँ। बहुत थिक फार्मूला क्रीम है। बट गाइज़ अगर जो आपके हाथ हैं वो बहुत ज़्यादा ड्राई हैं, मेरे हैंड्स की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, क्योंकि बार बार साबुन पानी का यूज़ हम लोग करते रहते हैं, जिनके पास बच्चे हैं उन्हें और भी ज़्यादा पता होगा, घर के हाउस होल्ड वर्क के अलावा भी बहुत बार हमारा जो हाथ है वो साबुन पानी में ही रहता है विंटर्स में, जिसकी वजह से स्किन जो है वो एक्सट्रीमली ड्राई हो जाती है हमारे हैंड्स की। तो उसके लिए गाइज़ यही एक क्रीम है जो मेरे हैंड्स पर वर्क कर पाती है। ये क्रीम मेरे हैंड्स के लिए वर्क नहीं कर पाती है। तो इस क्रीम को गाइज़ मैं अपने हैंड्स हुए, पैर हुए, फटी हुई एड़ियाँ होती हैं, जैसे कि थोड़ी बहुत मेरे ड्राइनेस की प्रॉब्लम हो जाती है, मैं वहाँ पर भी इसे यूज़ कर लेती हूँ। तो उस चीज़ के लिए गाइज़ ये बेस्ट क्रीम है। बहुत थिक फार्मूला क्रीम है, बहुत अच्छे से आपके हैंड्स को गाइज़ मॉइस्चराइज करती है, सॉफ्ट बनाती है, सपल बनाती है। आप इसे अपनी पूरी बॉडी पर यूज़ कर सकते हैं। आपके घर में बच्चे हैं, आप ये उनको भी दे सकते हैं, क्योंकि किसी भी तरीके के पैराबेंस वगैरह का यूज़ इन क्रीम्स में नहीं हुआ है। तो बहुत ही ज़्यादा अल्ट्रा मॉइस्चराइजेशन वाली और सॉफ्ट क्रीम्स हैं, जिनमें कि हमें बहुत अच्छे से एश्योरेंस है कि कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट नहीं है जो कि हमारी स्किन को नुकसान पहुंचाए। तो ईजीली आप अपने लिए भी यूज़ कर सकते हैं, आपके घर में जो जेंट्स हैं वो भी इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं एंड आपके घर में जो बच्चे हैं वो भी इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। तो मल्टीपर्पज़ यूज़ क्रीम है, साथ ही साथ एंटीसेप्टिक है। आप अपने घर में अपने हैंडबैग में भी इसको कैरी कर सकते हैं। बहुत सारे मल्टीपर्पज़ यूजेज़ हैं इसके। तो इसकी वजह से गाइज़ अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं ट्रैवलिंग के टाइम पर, किसी भी चीज़ के लिए आपको क्रीम की ज़रूरत हो तो ये क्रीम जो है वो आपके सभी कामों में ज़रूर ही यूज़ हो सकती है। तो उस चीज़ के लिए भी बेस्ट है। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको थोड़ा सा मसाज किया है तो ये वाली इस तरीके से हो गई और ये वाली इसको थोड़ी देर और मसाज करनी होती है और उसके बाद गाइज जो आपकी स्किन है वो बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज हो जाती है। तो I hope guys कि मेरा ये जो रिव्यू है ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। ऐसी बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पर ज़रूर से मिलेंगी। Thank you guys, bye bye.